Hello class 7 student. Now start the revision number 5, question 26 to 40. Okay, question number 36. Find all the angle. क्या एंगल हमको फाइंड करना of a triangle if the exterior angle at one vertex is 95 degree and one of its interior opposite angle is 55 degree. Okay student, तो क्या क्वेश्चन दिया हमें? हमको एंगल फाइंड करना है जिस ट्रायंगल के, ओके, और हमको एक एक्सटीरियर एंगल दिया है हमको 95 का, और उसके अपोजिट वन इंटीरियर एंगल दिया, इंटीरियर अपोजिट एंगल दिया हमको वन। टोटल कितने हमारे टू इंटीरियर अपोजिट एंगल होते हैं, एक वन और एंड टू। ये एक्सटीरियर एक्सटीरियर एंगल हमको 95 दिया है, एक इंटीरियर अपोजिट एंगल 55 दिया है, तो एक हमने सपोज किया एक्स डिग्री। ओके स्टूडेंट, तो गिवन क्या गिवन हमको exterior angle is 95 degree. Okay student, one interior angle one interior opposite angle is 55 degree. तो let suppose other interior angle is x degree. तो हमने आपकी एक प्रॉपर्टी है एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। क्या होती है प्रॉपर्टी? इंटीरियर अपोजिट एंगल का सम इस एक्सटीरियर एंगल के इक्वल होता है। इंटीरियर अपोजिट एंगल कौन से हमारा एक 55 डिग्री और एक्स डिग्री, ये सपोज किया हमने, इन दोनों का सम हमारा होता है एक्सटीरियर एंगल के इक्वल होता है। तो क्या आपकी बाई एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी क्या होता है, x plus fifty five degree is equal to ninety five. Okay student, तो x is equal to fifty five हमारा इक्वल के अपोजिट जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो fifty five minus ninety five, ninety five minus fifty five degree. Okay student, तो x is equal to forty degree, तो हमारी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी फोर्टी डिग्री। ओके स्टूडेंट, तो हमारे टू एंगल तो फाइंड हो गए, एक फिफ्टी फाइव डिग्री और एक एक्स डिग्री। एक्स के प्लेस पे क्या हमारा है फोर्टी फाइव डिग्री। हमें फाइंड ऑल एंगल फाइंड करना है ट्रायंगल के। एक और एंगल हमारा कौन सा बचा रिमेनिंग, रिमेनिंग एक वाई डिग्री बचा है। तो आपको एक, आपको इस ये एक लीनियर पेयर दिख रहा है, जिसे लीनियर पेयर इस पर एक एंगल बनाते हैं। लीनियर पेयर पे बने एंगल का सम क्या होता है हमारा वन एटी। तो जैसे हमारे नाइन्टी फाइव और वाई, इन दोनों का हमारा सम क्या होना चाहिए वन एटी डिग्री होना चाहिए। तो by a linear pair y plus ninety five degree is equal to one eighty, तो y is equal to ninety five equal के अपोजिट जाएगा तो माइनस का हो जाएगा one eighty minus ninety five, तो y is equal to eighty five degree आ जाएगा। तो हमारी वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी एटी फाइव डिग्री हो जाएगी। तो हमारे ती-, तीनों एंगल फाइंड हो गए। ऑल एंगल ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा हमारे fifty five degree, forty degree and eighty five degree. Okay student, आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कंप्लीट हो चुका। Now question number thirty seven, क्या आपका third question number thirty, types of triangle according to the angle. Okay student, जैसे कि आपने लेस रिवीजन पार्ट फोर में आपने टाइप्स ऑफ ट्रायंगल पढ़ा था, बट वो अकॉर्डिंग टू द साइड्स था। अब हम आज कौन सा डिस्कस करेंगे हम according to the angle. Okay student, according to the angle क्या आपका स्टूडेंट, Therefore therefore three types of a triangle according to the angle. कितने होते हैं हमारे एंगल? थ्री टाइप्स होते हैं according to the angle. First का हमारा एक्यूट ट्रायंगल। एक्यूट ट्रायंगल क्या होता है? A triangle whose all three angles are less than 90 degree are known as acute angle. कौन सा होता है हमारा एक्यूट एंगल? हमारे तीनों एंगल हमारे 90 डिग्री से लेस देन होंगे। एक 80 डिग्री, एक 60 डिग्री, एक 40 डिग्री। हमारे तीनों क्या है 90 डिग्री से लेस देन है। 90 डिग्री से लेस देन होगा वो होगा हमारा क्या होगा? हमारा एक्यूट ट्रायंगल होगा। नाउ नेक्स्ट है हमारा ऑब्ट्यूज एंगल। ऑब्ट्यूज ट्रायंगल क्या हमारा? A triangle whose one of the angle is greater than 90 degree is called obtuse angle. अब ऑब्ट्यूज एंगल क्या होगा हमारा? इसमें एक एंगल क्या वन एंगल दिया हमको, one angle of the greater than 90 degree is called क्या हमारा होगा, वो हमारा क्या हो जाएगा? ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएगा। तो हमारा इसमें एक एंगल क्या हमारा 90 डिग्री से बिग है हमारा ग्रेटर है 110, बाकी के दो हमारे एंगल क्या है हमारे 90 डिग्री से लेस देन है, बट हमारा एक एंगल क्या हमारा 90 डिग्री से ग्रेटर देन है। ओके स्टूडेंट, तो हमारा क्या हो जाएगा? ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएगा। अगर एक एंगल हमारा 90 डिग्री से ग्रेटर देन होगा तो हमारा क्या हो जाएगा? ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएगा। Now next one is a right angle. Right angle क्या आपका? A triangle whose one angle is equal to 90 degree. आपका एक एंगल होगा 90 डिग्री के equal is called right angle. अगर आपका एक एंगल 90 डिग्री के इक्वल होगा तो क्या, क्या होगा हमारा? राइट एंगल हो जाएगा। जैसे कि आपका एक एंगल, एक एंगल 90 डिग्री से इक्वल है, ओके, बाकी के तो रिमेनिंग हमारा एक 60 डिग्री एक 30 डिग्री, ओके, तो 90 डिग्री तो हमारा राइट एंगल है, तो एक एंगल हमारा 90 डिग्री इक्वल है तो हमारा कौन सा हो जाएगा? राइट एंगल हो जाएगा। ओके स्टूडेंट, ये आपका क्वेश्चन नंबर 37 कंप्लीट हो चुका है। Now question number 38, अब क्या, क्या है क्वेश्चन नंबर है? Classify the triangle as acute angle, obtuse angle, obtuse triangle and right triangle. आपको क्लासीफाई करना है, आपको ए और बी पार्ट दिया है, आपको ए एंगल के एंगल को मेजर करके आपको देखना है कि ये ऑब्ट्यूज एंगल है कि एक्यूट एंगल है या राइट एंगल है। जैसे कि आपको एक गिवन में गिवन है कि एक फर्स्ट में क्या 50 डिग्री, 45 डिग्री और 85 डिग्री, आपके सारे 90 डिग्री से लेस देन है। और हमने फर्स्ट एक्यूट एंगल की डेफिनेशन में पढ़ा था कि जो एंगल हमारा 90 डिग्री से लेस देन होगा वो कि हमारा एक्यूट एंगल होगा, तो because all angle less than 90 degree, तो हमारा क्या हो जाएगा फर्स्ट वाला एक्यूट एंगल हो जाएगा। नाउ सेकंड क्या हमारा 150 डिग्री, 20 डिग्री एंड 30 डिग्री, ये हमारा क्या हो जाएगा, हमारा एक एंगल इसमें 90 डिग्री से ग्रेटर देन है 150 है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएगा, because one angle is greater than 90 degree. Okay student, now next हमारा क्वेश्चन है क्लासीफाई द ट्रायंगल। अब आपको क्लासीफाई ट्रायंगल करना as scalene triangle, isosceles triangle and equivalent equilateral triangle. जैसे कि हमने रिवीजन नंबर फोर्थ में अपने तीनों की डेफिनेशन अच्छे से अच्छे से करी थी, समझी थी कि स्केलन ट्रायंगल क्या होता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। स्केलन ट्रायंगल किसे बोलते हैं? जिसकी सारी साइड्स डिफरेंट होगी, मतलब सारी साइड सारी साइड अलग अलग होगी, वो क्या होगा? स्केलन ट्रायंगल होगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है? जिसमें टू साइड्स इक्वल होती है और एक साइड डिफरेंट होती है, वो हमारा आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है। इक्वल ट्रायंगल क्या होता है? जिसमें तीनों साइड्स इक्वल होती है, वो हमारा क्या होता है? इक्वल ट्रायंगल होता है। तो फर्स्ट पार्ट क्या हमारा? Three centimetre, five centimetre and seven centimetre. Okay, three centimetre, five centimetre और सेवन सेंटीमीटर, थ्री साइड्स है हमारे पास, तीनों साइड्स हमारी क्या डिफरेंट है ट्रायंगल की, एक थ्री सेंटीमीटर गिवन है, एक फाइव सेंटीमीटर गिवन है, एक सेवन सेंटीमीटर। तो, तो क्या हो जाएगा? This is a scalene triangle हो जाएगा, क्योंकि हमारे स्केलन ट्रायंगल की तीनों साइड्स क्या होती है? डिफरेंट डिफरेंट होती है। तो because all sides length are different, इसलिए हमारा क्या हो जाएगा? ये स्केलन ट्रायंगल हो जाएगा। नाउ बी पार्ट क्या आपका? Six centimetre, six centimetre, six centimetre, आपकी तीनों, तीनों साइड, तीनों साइड्स क्या हमारी लेंथ सेम है, तो this is a equilateral triangle. Equilateral triangle क्यों होगा? Because all sides length are equal, क्योंकि हमारी सारी साइड की क्या है, क्या है हमारी सारी साइड्स इक्वल लेंथ है, तो हमारी क्या हो जाएगा? इक्वल ट्रायंगल हो जाएगा। ओके स्टूडेंट, तो आपका थर्टी नाइन का क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है। Now question number forty, observe the given figure. आपको एक फिगर गिवन है and identify the types of triangle. आपको इसको आइडेंटिफाई करके आपको ट्रायंगल फाइंड करना है कि कौन से टाइप्स का ट्रायंगल है। ओके, तो आपको ए बी सी है एक ट्रायंगल का नेम, एक साइड फाइव सेंटीमीटर है, एक फाइव सेवन सेंटीमीटर और एक साइड टेन सेंटीमीटर है। तो सोल्व क्या हमारा, हमको हम देख सकते हैं कि हमारा सा-, तीनों साइड्स क्या हमारी डिफरेंट है, और हमारा स्केलेट ट्रायंगल में क्या होता है कि तीनों साइड डिफरेंट होती है, हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ा है। तो क्या होगा, this is a scalene triangle because all sides length are not equal, क्योंकि हमारी सारी साइड्स इसमें इक्वल नहीं है। ओके स्टूडेंट, तो आपके फोर्टी क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं स्टूडेंट। नाउ ओके, तो आपके इन फोर्टी क्वेश्चन में से ही आपके का क्वेश्चन पेपर आएगा, तो आप इन क्वेश्चन को अच्छे से समझिए स्टूडेंट और इस क्वेश्चन को अच्छे से रिवाइज करिए। ओके स्टूडेंट, और कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे सेल्फ मैसेज करिए। ओके स्टूडेंट, कि आपको किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेके आप मुझे मैसेज करिए कि सर हमको इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं आपको समझा दूँगा। ओके स्टूडेंट, बाकी आप इन फोर्टी क्वेश्चन का अच्छे से रिवीजन करिए student. Okay, thank you student.